Hello everybody, welcome my channel. आज मैं फिर आपके लिए kroshiya की एक ब्यूटीफुल design लेके आई हूँ। देखिए ये कितनी ब्यूटीफुल है। तो आज हम ये ब्यूटीफुल design बनाना सीखेंगे। तो इसको बनाने के लिए सबसे पहले हम कुछ चेन बना लेंगे और मैंने कुछ चेन बना ली है और उसके बाद crochet में धागा को लपेटेंगे और थ्री चेन छोड़ के फोर्थ चेन में हम डबल crochet बनाएंगे। इस तरह से crochet को इंसर्ट करेंगे और लूप बनाएंगे और टू लूप से निकालेंगे, फिर लास्ट टू लूप से इस, इसी तरीके से, और फिर नेक्स्ट चेन में डालेंगे kroshiya को और डबल crochet बनाएंगे, टू लूप से निकालेंगे और लास्ट टू लूप से, फिर नेक्स्ट चेन में kroshiya को इंसर्ट करेंगे और टू लूप से निकालेंगे और टू लूप से। फिर इसके बाद वन चेन बनाएंगे और जो रो में वन चेन छोड़ के रो की फिर नेक्स्ट चेन से हम स्टार्ट करेंगे इस तरीके से। और इसके बाद हम फिर वही सेवन डबल crochet बनाएंगे इस तरीके से। नेक्स्ट चेन में kroshiya को डालना है और डबल crochet बनाना है, नेक्स्ट चेन में डालना है और डबल crochet बनाना है। इस तरीके से हम सेवन डबल crochet बनाएंगे। देखिए हमारी सेवन डबल crochet बन गई है। और उसके बाद फिर हम वन चेन बनाएंगे और रो में वन चेन छोड़ के डबल crochet बनाएंगे। जैसे हमने सेवन अभी डबल crochet बनाई थी वैसे ही हमें फिर दोबारा से डबल crochet बनानी है सेवन, फिर वन चेन बनानी है और फिर सेवन डबल crochet बनानी है। और इसी तरीके से हम पूरी रो कंप्लीट करेंगे। देखिए हमारी पूरी रो कंप्लीट हो गई है। जैसे हमने शुरुआत में फोर डबल crochet बनाई थी वैसे लास्ट में हमने बना ली है। अब इसके बाद नेक्स्ट रो बनानी है हमें, तो हम थ्री चेन बनाएंगे, वन टू थ्री, और इसके बाद फिर kroshiya को लपेटेंगे, धागा लपेटेंगे और नेक्स्ट चेन में हम डबल crochet बनाएंगे इस तरीके से। फिर इसके बाद kroshiya को लपेटेंगे धागे में और ये जो होल है जहाँ हमने वन चेन बनाई थी उस होल में हम kroshiya को मिडल में इंसर्ट करेंगे, डालेंगे और इस तरीके से बनाएंगे और इस धागा लपेटेंगे और फर्स्ट लूप से निकालेंगे। बस फर्स्ट लूप से फिर लपेटेंगे, फिर टू लूप से, फिर लास्ट में टू लूप से, और फिर थ्री चेन बनानी है हमें, वन टू थ्री। और इसके बाद ये जो हमने लाइन बनाई है इसमें हम इसमें बैक साइड से इस तरीके से kroshiya को इंसर्ट करेंगे और इस तरीके से स्टिच करेंगे। और इसी तरीके से हमें इस होल में सेवन लाइन बनानी है, होल में डालना है और फर्स्ट लूप से निकालना है, फिर टू लूप से, फिर टू लूप से और फिर three chain, one two three chain और बैक साइड से इस लाइन के, ये बैक साइड से ये जो लाइन है हमारे इसे बैक साइड से क्रोशिया को इंसर्ट करना है और यहाँ स्टिच करना है इस तरीके से। फिर वही Crochet में धागा लपेटना है और उसी होल में हम ये लाइन बनाएंगे इस तरीके से। हमें यहाँ पे इसी होल में सेवन लाइन बनानी है, फिर थ्री चेन और बैक साइड से स्टिच, ये इसके ये डिज़ाइन के बैक साइड से स्टिच करनी है। और इसी तरीके से हमें इसी होल में सेवन लाइन बनानी है, ये जैसे हमने बनाई है। देखिए हमारी सेवन लाइन बन गई है और सेवन लाइन बन मिलके एक फ्लावर का लुक आ गया है। और अभी फिर इसके बाद हम ये जो सेवन डबल क्रोचेट हैं उसके मिडल में थ्री डबल क्रोचेट के बाद फोर डबल क्रोचेट में हम इस तरीके से डालेंगे क्रोशिया को और यहाँ पे हम स्टिच कर लेंगे इस तरीके से। और फिर हम Crochet में धागा लपेटेंगे और ये जो नेक्स्ट होल है उसमें हम यही फ्लावर पैटर्न बनाएंगे। और फिर इसके बाद यहाँ जो सेवन डबल क्रोचेट है उसके मिडल में हम स्टिच करेंगे और फिर नेक्स्ट होल में यही फ्लावर बनाएंगे और इसी तरीके से हम पूरी रो कंप्लीट कर लेंगे। देखिए हमारी पूरी रो कंप्लीट हो गई है। और जैसे हमें शुरुआत में टू डबल क्रोचेट बनाई थी वैसे ही हमें लास्ट में भी टू डबल क्रोचेट बना ली है। अब हम नेक्स्ट रो में टू कलर की हमारी डिज़ाइन है तो हम इसमें सेकंड कलर ऐड करेंगे। यहाँ पे ये हमने पिंक कलर ऐड किया इस तरीके से, इस तरीके से ऐड करेंगे और यहाँ पे हम इस तरीके से स्टिच कर लेंगे और वाइट कलर को पुल करेंगे, खींचेंगे, ये टाइट हो जाएगा और फिट हो जाएगा यहाँ पे। इसके बाद हम पिंक कलर से थ्री चेन बनाएंगे, फर्स्ट, सेकंड और थर्ड, इस तरीके से। और अब इस डिज़ाइन के बैक साइड से हम जो टू डबल क्रोचेट है हमारे नीचे वाले रो में, तो उसके ऊपर हमारी फर्स्ट वाले में तो थ्री चेन बन गई और नेक्स्ट जो चेन है उसमें हम डबल क्रोचेट बनाएंगे। इस तरीके से लाएंगे और टू लूप से निकालेंगे और ये लास्ट से हमारी डबल क्रोचेट बन गई। फिर इसके बाद हम ये जो हमारी फ्लावर की सेवन लाइन है उसमें ये इस तरीके से crochet को जो लाइन है हमारी उसके ये बैक साइड से crochet को इंसर्ट करेंगे और इस तरीके से फिर धागा लपेटेंगे और यहाँ पे हम स्टिच करेंगे। इसी तरीके से हम ये सेवन लाइन है उसमें हम स्टिच कर लेंगे। इसी तरीके से हम सेवन लाइन में स्टिच कर लेंगे। लाइन के बैक से crochet को डालेंगे और स्टिच करेंगे। ये लास्ट लाइन रह गई है। अब ये जो हमारा जॉइंट वाली जगह है जो टू फ्लावर के मिडल में, वहाँ पे हम थोड़ा सा इसे लूज़ रखेंगे लूप को और ये नेक्स्ट जो लाइन है जो नेक्स्ट फ्लावर है उसकी जो फर्स्ट लाइन है उसमें हम स्टिच करेंगे। इस तरीके से बैक से डालेंगे और स्टिच करेंगे। और फिर जैसे हमने इस फ्लावर को स्टिच किया है वैसे ही हम इस फ्लावर को स्टिच कर लेंगे और इसी तरीके से हम पूरी रो कंप्लीट कर लेंगे। देखिए हमने पूरी रो कंप्लीट कर ली है इस तरीके से। लास्ट में टू डबल crochet भी बना लिए हैं, ये देखिए। अब इसके बाद नेक्स्ट रो में हम थ्री चेन बनाएंगे। ये हर रो में करना है हमें, जब बनानी है स्टार्ट करनी है रो, थ्री चेन और वन डबल crochet. लास्ट में भी वही टू डबल crochet बनाने हैं। ये हमारी थ्री चेन और डबल crochet बन गई। उसके बाद हम फाइव चेन बनाएंगे, थ्री फोर फाइव। और फिर इसके बाद जो हमारे जो फ्लावर है उसके जो जॉइंट वाली जगह है, ये देखिए ये जो टू फ्लावर है उसके जो मिडिल में जो जॉइंट वाली जगह है उसमें हम crochet को इंसर्ट करेंगे, डालेंगे और इस तरीके से पहले लपेट लेंगे crochet में धागा को और यहाँ पे हमें डबल crochet करनी है। इस तरीके से डबल crochet करेंगे, थ्री चेन बनाएंगे और फिर उसी जगह पे उसी होल में हम सेकंड डबल crochet करेंगे।
यानी हमें फाइव, फिर इसके बाद फिर फाइव चेन बनाएंगे, one two three four five. और ये जॉइंट वाली जगह पे जो फ्लावर के मिडल में जो जॉइंट वाली जगह है वहाँ पे हम double crochet, three chain, double crochet बनाएंगे और इसी तरीके से हम अपनी पूरी रो कंप्लीट कर लेंगे। देखिए हमारी पूरी रो कंप्लीट हो गई है। इसका बैक लुक कुछ इस तरीके का दिखेगा। अब इसके बाद यानी लास्ट में हमने टू डबल क्रोचेट भी बना ली है। ये टू डबल क्रोचेट लास्ट में और स्टार्ट में बनेंगी ही। अब इसके बाद थ्री चेन बनाएंगे, फिर डबल क्रोचेट बनाएंगे, डबल क्रोचेट के ऊपर डबल क्रोचेट। नेक्स्ट रो में चेन में डालेंगे, फर्स्ट टू लूप से निकालेंगे और सेकंड टू लूप से। फिर इसके बाद जो हमारी फाइव चेन बनाई है उसमें हमें हमें जो फर्स्ट चेन है हमारी ये जो लाइन की उसमें हमें क्रोशिया को इस तरह धागा लपेटना है और डालना, यानी क्रोशिया में जो फर्स्ट चेन है हमारी इसमें हमें क्रोशिया को डालना है इस तरीके से और हमें फ्लावर की थ्री लाइन यहाँ पे बनानी है। तो फर्स्ट लूप से निकाला हमने, टू लूप से और ये लास्ट टू लूप से, फिर इसके बाद थ्री चेन। यहाँ पे हमारी हमारे फ्लावर का हाफ फ्लावर बनेगा, तो हम इस बैक साइड से फिर वही स्टिच करेंगे, थ्री पेटल बनेंगे यानी या सेवन लाइन। उसी चेन में हम फिर दोबारा से क्रोशिया को इंसर्ट करेंगे और फर्स्ट बार में फर्स्ट लूप, फिर टू लूप, फिर टू लूप, फिर थ्री चेन और फिर बैक साइड से इस तरीके से क्रोशिया को इंसर्ट करके स्टिच कर देंगे, फिर लपेटेंगे और फिर उसी चेन में डालेंगे और ये लाइन बना लेंगे। ये हमारा हाफ फ्लावर बन गया। अब उसके बाद इस हाफ फ्लावर को जो फाइव चेन है उसके मिडिल में हम ज्वाइन कर देंगे इस तरीके से। ये जो लाइन है हमारी फाइव चेन है उसके नीचे से इस तरीके से क्रोशिया को डालेंगे और यहाँ इस तरीके से स्टिच कर देंगे, फिर लपेटेंगे। और अब की बार ये जो हमारा होल है डबल क्रोचेट और थ्री चेन और डबल क्रोचेट, इसके मिडल में हमें फ्लावर बनाना है ये, तो इस तरीके से बनाएंगे, वैसे ही बनाना है जैसे हमने पहले बनाया है। इसके बैक से स्टिच करना है और ये लाइन हमारी फर्स्ट लाइन है। फिर उसी होल में ये जो हमारा डबल क्रोचेट वाली लाइन है उसी के मिडल में हमें डालना है क्रोशिया को और ये सेवन लाइन बनानी है।
ये देखिए हमारे टू पेटल बन गए हैं। तो इस जगह हम सेवन लाइन बनाएंगे इसी तरीके की, और आगे फिर ये जो फाइव चेन है उसके मिडिल में ज्वाइंट करेंगे। फिर इस होल में हम सेवन पेटल बनाएंगे और फिर यहाँ ज्वाइंट कर लेंगे। और फिर ये ये लास्ट चेन है जो टू डबल Crochet के पहले, उसमें हम जैसे हमने शुरुआत में थ्री पेटल बनाए थे वैसे ही यहाँ पे बनाएंगे और उसके बाद फिर डबल Crochet बनाएंगे टू के ऊपर। तो इसी तरह हम पूरी रो कंप्लीट कर लेंगे। देखिए हमारी पूरी रो कंप्लीट हो गई है। ये three petal, flower, second flower, फिर थ्री पेटल और ये टू डबल Crochet. और उसके बाद फिर हम ये डिज़ाइन हमारी फ्रंट साइड से ऐसे है, ऐसे दिखेगा इसका लुक। अब इसके बाद हम वाइट कलर से बनाएंगे, ये डिज़ाइन बनाएंगे और इसी तरीके से जैसे हमने पिंक कलर को ज्वाइंट किया था वैसे ही हम वाइट कलर को पिंक कलर में ज्वाइंट करेंगे और ये डिज़ाइन आगे बनाएंगे। तो इसी तरीके से आप इसे आगे भी बना सकते हैं। तो आज हमने ये ब्यूटीफुल डिज़ाइन बनानी सीखी। मुझे उम्मीद है कि आपको ये डिज़ाइन बहुत पसंद आई होगी। नेक्स्ट वीडियो में एक नई डिज़ाइन के साथ फिर मिलते हैं। Bye bye.